Hello and welcome to the educational channel meenaxi jain. इस वीडियो में हम जानेंगे भारत के कितने राज्यों में बायकैमरल लेजिस्लेचर या द्विसदनात्मक विधानमंडल है। इस वीडियो में सात bicameral states तो पढ़ेंगे ही, उसके साथ उन सातों राज्यों से रिलेटेड कुछ जीके भी देखेंगे। भारत में उनतीस राज्य हैं और हर राज्य का अपना विधानमंडल या स्टेट लेजिस्लेचर होता है। राज्य के विधानमंडल में या स्टेट लेजिस्लेचर कंसिस्ट राज्यपाल यानी गवर्नर, विधान परिषद, लेजिस्लेटिव काउंसिल या अपर हाउस, विधानसभा, लेजिस्लेटिव असेंबली या लोअर हाउस। भारत के राज्यों में दो तरह के विधानमंडल या स्टेट लेजिस्लेचर है। एक सदनात्मक यानी यूनिकैमरल जिसमें राज्यपाल और विधानसभा होंगे, और द्विसदनात्मक यानी बायकैमरल, इसमें राज्यपाल, विधान परिषद और विधानसभा होंगे। भारत के उनतीस राज्यों में से सिर्फ सात राज्यों में ही बायकैमरल लेजिस्लेचर या द्विसदनात्मक विधानमंडल है, यानी भारत के सिर्फ सात राज्यों में ही विधान परिषद या लेजिस्लेटिव काउंसिल है। लेकिन ये विधानसभा यानी लेजिस्लेटिव असेंबली भारत के उनतीस राज्यों के साथ दो केंद्र शासित प्रदेशों में भी है, दिल्ली और पुडुचेरी। इस पुडुचेरी को कभी आपने मैप पर देखा हो तो इसके चार जिले हैं और चारों ही पृथक यानी डिस्कनेक्टेड हैं। पुडुचेरी और कराईकल ये तमिलनाडु राज्य से घिरे हैं और माहे जो अरब सागर के पास केरल राज्य में स्थित और यनम बंगाल की खाड़ी के पास आंध्र प्रदेश राज्य से घिरा है। इनमें से ये जो पुडुचेरी का माहे डिस्ट्रिक्ट है ये भारत का एरिया वाइज यानी क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा डिस्ट्रिक्ट है। माहे अगर सबसे छोटा डिस्ट्रिक्ट है भारत का एरिया वाइज, तो भारत का एरिया वाइज या क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला या डिस्ट्रिक्ट कौन सा है? तो कच्छ जिला, गुजरात राज्य का कच्छ जिला क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा जिला है पैंतालीस हजार छह सौ बावन स्क्वायर किलोमीटर के साथ, और पुडुचेरी का माहे डिस्ट्रिक्ट आठ पॉइंट उनसत्तर स्क्वायर किलोमीटर के साथ सबसे छोटा जिला। याद रखने के लिए कच्छ एरिया वाइज सबसे बड़ा डिस्ट्रिक्ट पैंतालीस हजार स्क्वायर किलोमीटर से कुछ ज़्यादा, और माहे सबसे छोटा जिला नाइन स्क्वायर किलोमीटर से भी कुछ कम का एरिया। भारत के सात bicameral states मैंने अपनी kbc प्रिपरेशन के समय मैप की सहायता से याद किए थे।
ये वही मैप है जो मैंने अपनी kbc प्रिपरेशन के समय बनाया था। मुझे ये सात स्टेट्स इस तरह से याद हो गए हैं कि ना तो मैं इनमें कंफ्यूज होती हूँ, ना मैं अब कभी इन्हें भूल सकती हूँ। इसीलिए मैंने ये सोचा ये ट्रिक मैं आप सबके साथ शेयर करूँ, शायद आपको भी ये सात राज्य याद रखने में आसानी होगी। एक ब्लैंक मैप भारत का ले लें और इस तरह इन सातों राज्यों में लाइन ड्रॉ कर लें। लाइन ड्रॉ करने के बाद आप देख पाएंगे चार राज्य साउथ में, महाराष्ट्र, महाराष्ट्र के जस्ट नीचे कर्नाटक और कर्नाटक से लगकर तेलंगाना और तेलंगाना के पास आंध्र प्रदेश। ये चारों राज्य साउथ में और उत्तर में उत्तर प्रदेश और उसके पास बिहार। अब छह राज्य हो गए, चार साउथ में और दो नॉर्थ में, और एक जो बचा है वो एकदम नॉर्दर्न मोस्ट पार्ट में जम्मू एंड कश्मीर। इस तरह मैप पर ये सातों राज्य बना लीजिए और इनकी लोकेशन याद कर लीजिए। अब इन सातों राज्यों की थोड़ी सी डिटेल जानकारी भी देखेंगे। सबसे पहले जम्मू कश्मीर से शुरू करेंगे। जम्मू कश्मीर राज्य का भारत में विलय हुआ 26 अक्टूबर 1947 को। जम्मू कश्मीर का state animal या राज्य पशु है कश्मीर स्टैग, कश्मीरी बारहसिंगा, जिसे हंगुल भी कहते हैं। ये जो स्क्रीन पर दिख रहा है यही है कश्मीर स्टैग या हंगुल, जम्मू और कश्मीर राज्य का राज्य पशु। और state bird है ब्लैक नेक्ड क्रेन या काली गर्दन वाला सारस। और ये जो स्क्रीन पर दिख रहा है यही है ब्लैक नेक्ड क्रेन या काली गर्दन वाला सारस, जम्मू और कश्मीर राज्य का राज्य पक्षी या state bird. और state tree है चिनार ट्री, चिनार का पेड़। भारत में जम्मू कश्मीर राज्य को विशेष राज्य का दर्जा प्राप्त है। तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन यानी भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद, अनुच्छेद यानी आर्टिकल, तो भारतीय संविधान के किस आर्टिकल के तहत जम्मू कश्मीर राज्य को विशेष राज्य का दर्जा प्राप्त है? तो आर्टिकल 370, अनुच्छेद 370। भारतीय संविधान के 21वें भाग में आर्टिकल 370 जम्मू और कश्मीर राज्य को विशेष राज्य का दर्जा प्रदान करता है। जम्मू कश्मीर राज्य की विधानसभा का कार्यकाल 6 वर्ष का होता है, जबकि भारत के बाकी राज्यों में लेजिस्लेटिव असेंबली का टेन्योर 5 वर्ष का होता है। इसी स्पेशल स्टेटस के तहत जम्मू और कश्मीर भारत का एकमात्र राज्य है जिसका अपना राज्य ध्वज है। तो जम्मू कश्मीर राज्य का ये स्टेट फ्लैग है।
जिसमें रेड बैकग्राउंड पर तीन वर्टिकल स्ट्रिप्स हैं, जो राज्य के तीन भूभाग जम्मू, कश्मीर घाटी तथा लद्दाख को दर्शाती है। और ये राइट साइड में हल है जो कृषि यानी एग्रीकल्चर को रिप्रेजेंट करता है। जम्मू कश्मीर पर एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी बनता है कि 1947 आज़ादी के समय जम्मू कश्मीर रियासत के शासक कौन थे? तो महाराज हरि सिंह। ये महाराज हरि सिंह डोगरा डायनेस्टी के शासक थे, डोगरा राजवंश के। इन्हीं महाराज हरि सिंह ने राज्य को भारत में विलय के लिए एक कानूनी दस्तावेज भी साइन किया था। 26 अक्टूबर 1947 को इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन, जिसे भारत की तरफ से एक्सेप्ट किया गया था, आज़ाद भारत के पहले governor general Lord Louis Mountbatten द्वारा। कश्मीर पर एक क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि 1846 में किसने कश्मीर को आधिकारिक तौर पर अंग्रेजों से खरीदा था? तो महाराजा गुलाब सिंह ने। 1846 में ट्रीटी ऑफ अमृतसर या अमृतसर की संधि 1846 के तहत अंग्रेजों से आधिकारिक तौर पर कश्मीर को 75 लाख नानकशाही रुपयों में खरीदा था। यही महाराजा गुलाब सिंह डोगरा राजवंश के संस्थापक भी थे और इसी डोगरा राजवंश के अंतिम शासक महाराज हरि सिंह थे, जो आज़ादी के समय जम्मू कश्मीर रियासत के शासक थे। अब जम्मू कश्मीर राज्य के प्रथम मुख्यमंत्री या फ़र्स्ट chief minister तो गुलाम मोहम्मद सदीक। आपको कहीं पर मेहरचंद महाजन भी लिखा मिल जाएगा। ऐसा क्यों? तो ऐसा इसलिए क्योंकि 1947 से 1965 तक जम्मू कश्मीर में मुख्यमंत्री के पद को प्रधानमंत्री के नाम से संबोधित किया जाता था। जे के राज्य में एक ही परिवार की तीन पीढ़ियां मुख्यमंत्री रह चुके हैं। शेख अब्दुल्ला, फिर शेख अब्दुल्ला के पुत्र फारूक अब्दुल्ला और फिर फारूक अब्दुल्ला के पुत्र उमर अब्दुल्ला। जम्मू कश्मीर राज्य की पहली महिला मुख्यमंत्री कौन है? तो महबूबा मुफ्ती। ये महबूबा मुफ्ती मुफ्ती मोहम्मद सईद की पुत्री है, जो जम्मू कश्मीर राज्य के पूर्व में मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं। यानी इस राज्य में पिता और पुत्री की जोड़ी भी है जो मुख्यमंत्री के पद तक पहुंच चुके हैं। भारत में इससे पूर्व भी एक और पिता पुत्री की जोड़ी है जो दोनों मुख्यमंत्री के पद तक पहुंच चुके हैं। वो हैं दयानंद बांदोडकर और उनकी पुत्री शशिकला काकोडकर। दोनों गोवा और दमन दीव के मुख्यमंत्री रह चुके हैं। गोवा और दमन दीव के मुख्यमंत्री इसलिए क्योंकि 1961 में जब गोवा और दमन दीव को ऑपरेशन विजय के तहत भारत में शामिल किया गया, तब गोवा और दमन दीव पूरा एक ही केंद्र शासित प्रदेश था।
बाद में उन्नीस सौ सत्तासी में गोवा को पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया और दमन दीव केंद्र शासित प्रदेश रहा। ये जो महबूबा मुफ्ती के पिता हैं मुफ्ती मोहम्मद सईद, ये भारत सरकार में गृह मंत्री भी रह चुके हैं और इस पद पर आसीन होने वाले ये पहले मुस्लिम राजनेता हैं, यानी भारत सरकार के पहले मुस्लिम गृह मंत्री तो मुफ्ती मोहम्मद सईद। और अब दूसरे राज्य पर आते हैं उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश राज्य का state animal है स्वैम्प डियर या बारहसिंगा और ये जो आप पिक्चर में देख पा रहे हैं यही है उत्तर प्रदेश राज्य का राज्य पशु स्वैम्प डियर या बारहसिंगा। और उत्तर प्रदेश राज्य का राज्य पक्षी यानी state bird है सारस क्रेन या सारस क्रौंच। सारस क्रेन सबसे ऊंचा उड़ने वाला पक्षी है यानी टॉलेस्ट फ्लाइंग बर्ड। ध्यान दीजिएगा, सबसे ऊंचा पक्षी नहीं, सबसे ऊंचा उड़ने वाला पक्षी। अगर सबसे ऊंचा पक्षी पूछा तो शुतुरमुर्ग यानी ऑस्ट्रिच आएगा, लेकिन ऑस्ट्रिच उड़ता नहीं है। सारस क्रेन सबसे ऊंचा उड़ने वाला पक्षी है। उत्तर प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री या first chief minister of Uttar Pradesh तो गोविंद बल्लभ पंत। गोविंद वल्लभ पंत जी को भारत रत्न भी प्राप्त हो चुका है उन्नीस सौ सत्तावन में। और उत्तर प्रदेश की पहली महिला मुख्यमंत्री या first female chief minister of Uttar Pradesh तो सुचेता कृपलानी। सुचेता कृपलानी भारत के किसी भी राज्य की पहली महिला मुख्यमंत्री है, यानी भारत में पहली बार कोई महिला मुख्यमंत्री बनने वाली तो सुचेता कृपलानी। ये सुचेता कृपलानी ने भारत के ऐतिहासिक दिन, भारत की आज़ादी के समय यानी 1947 में 14 और 15 अगस्त की मध्य रात्रि में जवाहरलाल नेहरू के बहुचर्चित भाषण ट्रिस्ट विथ डेस्टिनी यानी नियति से वादा से कुछ मिनट पहले कौन सा गीत गाया था? तो वंदे मातरम। सुचेता कृपलानी ने वंदे मातरम गीत गाया था 14 और 15 अगस्त की मध्य रात्रि को संविधान सभा में। उत्तर प्रदेश में दो महिला मुख्यमंत्री रह चुकी हैं, एक सुचेता कृपलानी और दूसरी मायावती। उत्तर प्रदेश उन तीन प्रदेशों में से है जहां दो महिलाएं अब तक मुख्यमंत्री के पद तक पहुंच चुकी हैं। तो उनमें से पहला राज्य है तमिलनाडु, जहां जानकी रामचंद्रन और जयराम जयललिता या शॉर्ट में जे जयललिता, ये दोनों तमिलनाडु में मुख्यमंत्री रही हैं। और दूसरा राज्य है उत्तर प्रदेश ही, सुचेता कृपलानी और मायावती। और तीसरा प्रदेश है यूनियन टेरिटरी दिल्ली, जहां पर सुषमा स्वराज और शीला दीक्षित जी ये दोनों मुख्यमंत्री रही है। उत्तर प्रदेश के दो मुख्यमंत्री जो आगे जाकर भारत के प्रधानमंत्री भी रहे, और वो है चौधरी चरण सिंह और विश्वनाथ प्रताप सिंह। उत्तर प्रदेश भी उन कुछ एक राज्यों में से है जहां पिता और पुत्र दोनों मुख्यमंत्री के पद पर रहे हैं। यहाँ पर मुलायम सिंह यादव और उनके पुत्र अखिलेश यादव। एक और इम्पोर्टेंट बात यह है कि जब उत्तर प्रदेश में बाबरी ढांचा विध्वंस की घटना हुई तब उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन थे? तो बाबरी ढांचा विध्वंस की घटना के समय उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री थे कल्याण सिंह। ये कल्याण सिंह यूपी में बीजेपी से पहले मुख्यमंत्री थे। और एक और उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री राजनाथ सिंह अभी केंद्र सरकार में गृह मंत्री हैं। और अब उत्तर प्रदेश की पहली महिला राज्यपाल या फर्स्ट फीमेल गवर्नर तो सरोजिनी नायडू। इससे पहले के राज्य में मैंने फर्स्ट फीमेल गवर्नर नहीं बताई थी, वो इसलिए क्योंकि जे एंड के में अब तक कोई फीमेल गवर्नर बनी ही नहीं है। सरोजनी नायडू जी के बारे में एक क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि राज्यपाल सोने के पिंजरे में निवास करने वाली चिड़िया के समतुल्य है, यह कथन किसका है? Who made the comment? Governor is a bird in the golden cage. तो यह कथन सरोजनी नायडू जी का है। नेक्स्ट स्टेट बिहार। बिहार का राज्य पशु या state animal गौर। गौर ये जो पिक्चर में आप देख पा रहे हैं यही है गौर, बिहार का राज्य पशु। और राज्य पक्षी हाउस स्पैरो यानी घरेलू गौरैया। और ये जो देख रहे हैं यही है घरेलू गौरैया जो बिहार का राज्य पक्षी है या state bird है। State tree या राज्य पेड़ यहाँ का पीपल का पेड़, पीपल ट्री। और first chief minister of Bihar या पहले मुख्यमंत्री बिहार के तो श्री कृष्णा सिन्हा, श्री कृष्ण सिन्हा। और first women chief minister of Bihar या पहली महिला मुख्यमंत्री बिहार की तो राबड़ी देवी। ये राबड़ी देवी लालू प्रसाद यादव की पत्नी हैं जो यहाँ के मुख्यमंत्री भी रहे हैं। यानी इस राज्य में पति पत्नी की जोड़ी है जो दोनों मुख्यमंत्री पद पर रहे हैं, लालू प्रसाद यादव और राबड़ी देवी। भारत के एक और राज्य में इससे पहले पति पत्नी दोनों मुख्यमंत्री के पद पर रह चुके हैं, तमिलनाडु के एम जी रामचंद्रन और उनकी पत्नी जानकी रामचंद्रन। और इन एम जी रामचंद्रन को भारत के सबसे बड़े सिविलियन अवार्ड भारत रत्न भी दिया गया है। अब नेक्स्ट स्टेट महाराष्ट्र। महाराष्ट्र का state animal Indian giant squirrel यानी भारतीय विशाल गिलहरी। और ये जो आप पिक्चर में देख पा रहे हैं यही है भारतीय विशाल गिलहरी या इंडियन जायंट स्क्विरल।
जो महाराष्ट्र राज्य का state animal या राज्य पशु है। और state bird है येलो फुटेड ग्रीन पिजन या हरियल पक्षी। और ये जो आप पिक्चर में देख पा रहे हैं, यही है येलो फुटेड ग्रीन पिजन या हरियल पक्षी, जो महाराष्ट्र का state bird है। और state tree है मैंगो। महाराष्ट्र राज्य की स्थापना हुई 1 मई 1960 को, इसीलिए 1 मई को महाराष्ट्र दिवस के रूप में भी मनाया जाता है, जो इंटरनेशनल लेबर डे भी है। और फ़र्स्ट chief minister यानी पहले मुख्यमंत्री महाराष्ट्र राज्य के तो यशवंत राव चौहान। और 1960 से पहले ये रीजन बॉम्बे स्टेट का पार्ट था और बॉम्बे स्टेट के पहले मुख्यमंत्री थे बीजी खेर और बॉम्बे स्टेट के दूसरे मुख्यमंत्री थे मोरारजी देसाई, जो आगे जाकर भारत के प्रधानमंत्री भी बने। मोरारजी देसाई पहले मुख्यमंत्री थे जो आगे जाकर भारत के प्रधानमंत्री बने, यानी पहले प्रधानमंत्री जो किसी राज्य के मुख्यमंत्री भी रह चुके थे। इस राज्य में कोई भी महिला मुख्यमंत्री अब तक नहीं रही है। हाँ, एक पिता पुत्र की जोड़ी इस राज्य में भी है जो दोनों मुख्यमंत्री के पद पर आसीन हो चुके हैं, शंकर राव चौहान और उनके पुत्र Ashok Chavan. First female governor of Maharashtra यानी महाराष्ट्र की पहली महिला राज्यपाल तो विजय लक्ष्मी पंडित, जो हमारे पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू जी की बहन भी थी। और अब अगला राज्य कर्नाटक। कर्नाटक का state animal Indian elephant या भारतीय हाथी। state bird है इंडियन रोलर, जिसे हिंदी में नीलकंठ पक्षी भी कहते हैं। ये जो पिक्चर में आप देख रहे हैं यही है नीलकंठ पक्षी, जो कर्नाटक का राज्य पक्षी है या state bird है। और state tree है सैंडलवुड ट्री या चंदन का पेड़। कर्नाटक का पूर्व में नाम मैसूर था और के चेंगल राय रेड्डी मैसूर के फर्स्ट सीएम थे। और इस मैसूर राज्य के एक मुख्यमंत्री जो बाद में भारत के उपराष्ट्रपति रहे और वो है बी डी जत्ती। और 1973 में मैसूर राज्य का नाम कर्नाटक कर दिया गया और कर्नाटक बनने के बाद फर्स्ट सीएम तो डी देवराज उर्स। कर्नाटक के एक मुख्यमंत्री भारत के प्रधानमंत्री भी रहे हैं और वो है एच डी देवगौड़ा। और एच डी देवगौड़ा के पुत्र एच डी कुमार स्वामी भी कर्नाटक के मुख्यमंत्री हैं। यानी इस राज्य में भी पिता पुत्र की जोड़ी है जो दोनों मुख्यमंत्री रह चुके हैं, एच डी देवगौड़ा और उनके पुत्र एच डी कुमार स्वामी। कर्नाटक राज्य में कोई महिला मुख्यमंत्री अब तक नहीं रही है। First female governor of Karnataka या पहली महिला राज्यपाल कर्नाटक राज्य की तो वी एस रमा देवी।
वी एस रमादेवी कर्नाटक राज्य की पहली महिला राज्यपाल के पद के साथ ही भारत की पहली महिला मुख्य चुनाव आयुक्त यानी first female chief election commissioner of India और राज्यसभा की पहली महिला महासचिव यानी first women secretary general of Rajya Sabha के पद पर भी रही हैं। और अब अगला राज्य तेलंगाना। तेलंगाना का state animal स्पॉटेड डियर या चित्तल हिरण। और ये जो स्क्रीन पर दिख रहा है यही है स्पॉटेड डियर या चित्तल हिरण जो तेलंगाना राज्य का राज्य पशु है। और तेलंगाना राज्य का state bird है इंडियन रोलर या नीलकंठ पक्षी। जैसा मैंने पहले ही इसी वीडियो में बताया, ये नीलकंठ पक्षी कर्नाटक राज्य का भी राज्य पक्षी है। तेलंगाना राज्य आंध्र प्रदेश राज्य से अलग होकर 2 जून 2014 को भारत का उनतीसवां राज्य बना और इसके फ़र्स्ट chief minister या प्रथम मुख्यमंत्री हैं के चंद्रशेखर राव या केसीआर, जो टीआरएस पार्टी के फाउंडर भी हैं। टीआरएस पार्टी यानी तेलंगाना राष्ट्र समिति। और अब आंध्र प्रदेश राज्य, आंध्र प्रदेश राज्य का state animal है ब्लैक बक या काला हिरण। और ये जो स्क्रीन पर दिख रहा है यही है ब्लैक बक या काला हिरण जो आंध्र प्रदेश राज्य का state animal या राज्य पशु है। और state bird है यहाँ का रोज रिंगेट पैराकिट या रिंग नेक्ड पैराकिट। ये एक तरह का पैरेट होता है, पोपट या तोता। और state tree है आंध्र प्रदेश का नीम का पेड़, नीम ट्री। आंध्र प्रदेश भारत में भाषा के आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य है, यानी Andhra Pradesh is the first state in India to be formed on the linguistic basis. उन्नीस सौ तिरपन में भाषा के आधार पर भारत का पहला राज्य गठित हुआ आंध्रा राज्य। तब इसका नाम आंध्रा स्टेट या आंध्रा राज्य था और तब इसकी कैपिटल थी कुरनूल। और इस लिंग्विस्टिक बेसिस पर बनने वाले आंध्रा स्टेट के पहले सीएम थे टी प्रकाशम। और 1956 स्टेट रिऑर्गेनाइजेशन एक्ट के समय आंध्रा स्टेट को हैदराबाद स्टेट में मिलाकर आंध्र प्रदेश राज्य बनाया गया, जिसकी कैपिटल बनी हैदराबाद। और इस आंध्र प्रदेश राज्य के पहले सीएम या पहले मुख्यमंत्री नीलम संजीव रेड्डी, जो बाद में भारत के छठे राष्ट्रपति बने, सिक्स्थ प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। और इस आंध्र प्रदेश के एक और सीएम जो आगे जाकर भारत के प्रधानमंत्री बने, वो है पीवी नरसिम्हा राव। पीवी नरसिम्हा राव भारत के नवे प्रधानमंत्री बने, जो आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री भी रहे हैं। और इस राज्य में एक ससुर और दामाद की जोड़ी है जो दोनों मुख्यमंत्री के पद पर रहे, एन टी रामाराव और उनके दामाद एन चंद्रबाबू नायडू।
इस राज्य में कोई भी महिला मुख्यमंत्री अब तक नहीं रही है। तो फर्स्ट फीमेल गवर्नर या पहली महिला राज्यपाल तो शारदा मुखर्जी। और शारदा मुखर्जी एक और राज्य की पहली महिला गवर्नर या राज्यपाल है और वो है गुजरात। यानी शारदा मुखर्जी आंध्र प्रदेश और गुजरात दोनों ही राज्यों की फर्स्ट फीमेल गवर्नर या राज्यपाल है। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें और वीडियो पर लाइक और कमेंट करने के साथ ही वीडियो को अपने सोशल ग्रुप्स में शेयर ज़रूर करें। और अगर आप वीडियो शेयर भी करते हैं और इस चैनल के ऑलरेडी सब्सक्राइबर हैं तो आपका बहुत ही धन्यवाद और आभार। और जो पहली बार इस चैनल से जुड़े हैं उनसे मेरा अनुरोध है कि इसी तरह की वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और उसके पास जो बेल आइकन है उसे भी हिट अवश्य कर लें। Thanks a lot and all the best for your goal.